हेलो गाइस कैसे हो यार मिना नाम मैं मान्शू आप देख रहे हो ड्रेक्स्टर शॉड यूट्यूब चानल आज इस वीडियो मैं आपसे बात किरने वाला हूँ कि आप अपना ग्राफिक कार्ड कैसे ओवर क्लॉक कर सकते हो ठीक है तो यहां पर मैं आपको GT 710 2GB वाला विरिंट मैं आपको ओवर क्लॉक करके दिखाऊंगा इससे पहले भी मैंने GT 610 ओवर क्लॉक किया हुआ था यहां पर मैं GT 710 यूज कर रहा हूँ ओवर क्लॉक करने के लिए ठीक है तो यार यह वीडियो पर्टिकुलर GT 710 के लिए है अग अगर आपके पास कोई अच्छा ग्राफिक काड है देन आपको ओवर क्लॉक करने के जरुवत नहीं बड़ा अगर आपके पास लूप प्रोफाइल वाला कोई ग्राफिक काड है जैसे GT 710 GT 730 ठीक है तो आप ओवर क्लॉक कर सकते हो तो चलो शुरू करते हैं सबसे पहले है आपको MSI After Burner डाउलोड करना है यह आपको MSI की Official Website पर बिल जाएगा आपको यहां सीधे लिखना है MSI After Burner आपको पहली लिंक पर क्लिक कर देना है और आपके पास यह ऐसा एक पेज आ जाएगा ठीक है तो सबसे नीचे आपको स्क्रॉल करना है सबसे लास्ट में आपको त जाहे तो इसका नॉर्मल वर्जिन कर लो डाउनलोड चाहे तो बीटा वर्जिन कर लो तो यह आप में डिपेंडेट है ठीक है अब आपको MSI After Burner आउन कर लेना है ठीक है तो मैं आपको बता दूँ कि यह अच्छा ग्राफिक कार्ड है तो आप प्लीड उसको ओवर्ट्लॉक मत करिएगा क्योंकि वो उसमें अलड़ी उतना केपेबल है गेम्स चलाने के लिए बड़ अगर आपके पास एक लो एंड जीपीउ है दिन आप उसको ओवर्ट्लॉक क अगर आप जाएगा तो यहां पर जो कोर क्लॉक दिखा रहा है यह 0 पे है और अड़ को कोर क्लॉक करना है 390 पे ठीक है अगर आप 400 अबफ जाओगे तो जैसे मैंने बताया आपको कि आपका PC क्राश कर जाएगा ठीक है तो 400 के अबफ माजना आइज पूट इस वाल्यू त जहां पर memory clock है यहां पर आपको कर दिना है 192 ठीक है मतलब यह कोई exact value नहीं है मतलब यह जतनी values हैं यह दोनो 390 और 192 मेरी लिए अच्छे तरीके से work करती है इसलिए मैं यह आपको values बता रहा हूँ ठीक है अब यह especially GT 710 वाले जितने यह बंदे देख रहे हैं यह apply करना ठी 20 fps boost आपको हर गेम में मिलेगा ठीक है तो मतलब मैं यह नहीं बता रहा हूँ कि आप कोई भी कोई भी गेम खेलोगे तो आपको 20 fps मिल जाएंगे नहीं यह ठीक है जितने भी medium games है जैसे PUBG Lite हो गया PUBG Mobile Emulator हो गया Fortnite हो गया CSGO हो गया ठीक है मतलब इन सब टाइप की जो games है इनमें आपको अच्छा fps boost मिलेगा ठीक है तो क्या करना आपको 390 पर set करना है cool clock and memory clock set करना है 192 पर यहाँ पर एक tick mark है यहाँ पर आपको इसको ऐसे tick कर देना है and that's it आपका graphic card हो गया है overclock and that's it आप इसको minimize कर दो and आप अपनी game अराम से खेल चाकते हो ठीक है and अगर आपको वापस से वैसे ही करना है मतलब अगर आपको overclock नहीं करना है then आप यहाँ पर एक middle में एक यह symbol देख रहे हो इस पर click कर दो तो आपस से values सारी वैसी ही हो जाएंगी ठीक है but हाँ make sure कि आप 400 के above मत जाओ नहीं तो आपका PC crash कर जाएगा and आप games नहीं खेल पाओगे मतलब खेल लोगे obviously बात है आपको restart करना पड़ेगा so याप यह ही जा यह method ठीक है कि आप अपना GPU कैसे overclock कर सकते हो and believe it or not but overclock करने के बाद आपकी जो performance होती है जो game की जो PC की performance होती है वो बढ़ जाती है इसलब 20-30% आपकी जो performance है वो increase हो जाती है ठीक है तो इस वीडियो में इतना ही तयार अगर चैनल पर पहली बार आयो तो भाई प्लीज इस वीडियो को like कर दो चैनल को subscribe कर लो और मैं आपसे मिलता हूँ अगली वीडियो में तक के लिए बाई